हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप देख सकते हैं SSC एग्जाम की खोपड़ी तोड़ मैथमेटिक्स की क्वेश्चन सीरीज चल रही है, जो कि हमारी क्लास है क्लास नंबर ट्वेंटी, और हमारा टॉपिक जो चल रहा था time distance and speed, उस टॉपिक का पार्ट नंबर ये कौन सा है, सेकंड पार्ट। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जो लोग देख रहे हैं वो वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट जरूर करें। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन तक हमने कंप्लीट कर लिए थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के बारे में बात कर रहे हैं। देखिए, कोई व्यक्ति है जो कि पांच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चले तो वह एक खास दूरी तीन घंटे छत्तीस मिनट में तय कर लेता है। ठीक है, तो वो दूरी आ जाएगी हमारे सामने, बिल्कुल आ जाएगी। यदि वही दूरी साइकिल पर चौबीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तय करनी हो तो कितने मिनट का समय लगेगा, ये आपको पूछा जा रहा है। तो पहले तो वो Distance कितनी है ये पता चले। तो Distance हमें पता है क्या होता है, Speed इंटू टाइम। तो Speed कितना है, पांच किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, और टाइम कितना है, तीन घंटे छत्तीस मिनट, ठीक है। तो Speed इंटू टाइम तीन घंटे छत्तीस मिनट है, छत्तीस मिनट को घंटे में चेंज कर लेते हैं तो क्या कर लेते हैं हम, साठ का भाग दे देते हैं। तो ये चला गया, बिल्कुल चला गया, कितनी बार, छह बार, छह बटा दस मतलब पॉइंट छह हो जाएगा, ठीक है, पॉइंट छह हो जाएगा। तो इसको मैं लिख सकता हूँ थ्री पॉइंट सिक्स आवर्स में इसको लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी। तो इसको हम लिख लेते हैं तीन पॉइंट छह घंटे, क्योंकि अगर आप इसको छत्तीस मिनट को घंटे में अलग से चेंज करेंगे तो साठ का भाग देंगे तो ये जाएगा छह बार, तो ये पॉइंट छह होगा, तो तीन घंटे ये और पॉइंट छह घंटे वो, तो तीन पॉइंट छह घंटे हो जाएंगे फाइनली, ठीक है। चलिए, तो ये Distance आ गई। अभी हम इसको कैलकुलेट नहीं करेंगे, ऐसे ही रहने दें, ठीक है। अब ये Distance आ गई आपके, सॉरी ये टाइम आ गया आपके पास। टाइम किसमें आ गया, नंबर ऑफ आवर्स में, तो number of hours, number of hours वाली यूनिट कैंसिल हो जाएगी, तो इसका इससे मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो Distance आ जाएगी कितनी, पांच इंटू तीन पॉइंट छह, गुणा कर ही लेते हैं, बोली पांच इंटू तीन कितना पंद्रह, और छह इंटू पांच करेंगे तो कितना तीस, तो पॉइंट तीन होगा वो, ठीक है। तो पंद्रह और तीन कितना अठारह, ठीक है, अठारह किलोमीटर की हमारे पास Distance आ गई। अब यही अठारह किलोमीटर की Distance आपको कवर करनी है चौबीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, तो टाइम पूछ रहा है, तो टाइम क्या होता है, Distance अपॉन Speed, और Speed कितनी है चौबीस, ठीक है। चलिए, ये अठारह के आपके पास किलोमीटर, ये क्या है चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा, हमें टाइम किसमें चाहिए, मिनट में, ठीक है। तो ये तो किलोमीटर है ही है, ये भी किलोमीटर है, प्रति घंटा है, तो घंटे को मिनट में चेंज कर लेते हैं, तो साठ से क्या कर लेंगे, मल्टीप्लाई करवा देंगे यहाँ पर। अब जो जो कैंसिल हो रहा है ये कैंसिल हो रहा है, ठीक है, ये प्रति घंटा था, अब क्या हो चुका है प्रति मिनट, अपॉन के नीचे अपॉन है तो यूनिट कहाँ चली जाएगी ऊपर, और मिनट में ही हमें निकालना था, और इसको हम सॉल्व कर लेते हैं जैसे भी ये हो रहा हो। अठारह इंटू साठ बट्टा में कितना चौबीस, ठीक है, जो जो कैंसिल हो रहा है कर लेते हैं। कैंसिल ये लीजिए, छह से चला गया चार बार और छह से ये चला गया कितना दस, फिर ये दो और ये कितना नौ और ये कितना पांच, तो नौ इंटू पांच कितना पैंतालीस। सेकेंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपको कह रहा है दो साइकिल सवार है एक्स और वाई एक ही समय पर स्थान ए से बी साइकिल चलाना शुरू करते हैं। ए से शुरू होते हैं, बी तक जाते हैं, ठीक है, और क्रमशः छह किलोमीटर प्रति घंटा और आठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से स्थान बी की ओर जाते हैं। ए से शुरू होंगे, बी तक जाएंगे, दोनों साथ ही रवाना होंगे और दोनों की स्पीड आपको दे रखी है और दोनों का नाम दे रखा है एक्स और वाई, ठीक है। यात्रा के दौरान पंद्रह मिनट तक रुकने के बावजूद भी वाई एक्स से दस मिनट पहले पहुंचता है। दस मिनट पहले तो पहुंच ही रहा है, उसके अलावा पंद्रह मिनट और खराब कर रहा है रुकने के। तो एक हिसाब से देखें तो पच्चीस मिनट का गैप आ रहा है दोनों के टाइम में जो है वो, ठीक है। तो स्थान ए और बी के बीच की दूरी कितनी है वो हमें बतानी है, ठीक है। देखिए यहां से शुरू हुए और यहां तक जाना है, ठीक है। एक्स और वाई दोनों ही जा रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। एक्स की स्पीड कितनी है, छह किलोमीटर प्रति घंटा। वाई की स्पीड कितनी है, आठ किलोमीटर प्रति घंटा। परफेक्ट है। स्थान ए से स्थान बी की ओर जाते हैं यात्रा के दौरान पंद्रह मिनट तक रुकने के बावजूद। अच्छा, दोनों ने जो डिस्टेंस ट्रेवल करी है वो तो सेम है, तो हमें पता है कि जब डिस्टेंस सेम होती है तो स्पीड और टाइम जो है उसमें रिलेशन क्या होगा, दोनों एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है। तो ये x है, ये y है, इसके लिए अगर स्पीड का रेशियो देखूं तो कितना आएगा, छह और आठ, जो कि रेशियो कितना दे देगा आपको, तीन और चार का। तो टाइम का रेशियो क्या होगा, उल्टा चार और तीन का, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसका मतलब x जो है वो ज्यादा टाइम ले रहा है y से, या y कम ले रहा है x से, एक ही बात है। तो वो कितना है, y x से दस मिनट पहले पहुंचता है, बिल्कुल y पहले ही पहुंच रहा है क्योंकि उसकी टाइम की यूनिट कम है। तो क्या x और y के लिए जो टाइम में डिफरेंस आ रहा है यूनिट में वन यूनिट, क्या वो इस दस मिनट के बराबर है क्या? नहीं, दस मिनट तो पहले पहुंच रहा है और वहां पर पंद्रह मिनट रुक भी रहा है, तो टोटल किसके बराबर है, पच्चीस मिनट के बराबर। इसका मतलब वन यूनिट जो टाइम डिफरेंस है यहाँ पर दोनों का, वो मिनट में है पच्चीस मिनट के बराबर। परफेक्ट है, ठीक है। तो आपको क्या पूछ रहा है, ए से बी तक की डिस्टेंस पूछ रहा है। तो डिस्टेंस कहां से निकाले, आप चाहें तो एक्स की स्पीड लेकर निकाल सकते हैं और आप चाहें तो वाई की स्पीड लेकर निकाल सकते हैं। अगर एक्स की स्पीड छह किलोमीटर प्रति घंटा लेकर निकाल रहे हो तो एक्स के लिए टाइम निकाल लो, और अगर वाई की स्पीड आठ किलोमीटर प्रति घंटा लेकर निकाल रहे हो तो वाई के लिए टाइम निकाल लो। परफेक्ट है। तो हम एक्स ले लेते हैं। तो वन यूनिट अगर 25 मिनट के बराबर है तो एक्स के लिए कितनी यूनिट है, चार, तो चार यूनिट किसके बराबर होगी, सौ मिनट के बराबर। तो इसका मतलब एक्स ने कितने की स्पीड से, छह की स्पीड से 100 मिनट में कोई Distance ट्रेवल करी है तो वो Distance कितनी है ये हमें बताना, ठीक है। तो Distance होता है Speed इनटू टाइम, तो Speed है 6 किलोमीटर प्रति घंटा और टाइम है 100 मिनट का, मिनट को घंटे में बदलेंगे तो 60 का हम दे देंगे भाग, ये गया ये गया, तो आंसर आया 10 किलोमीटर, मतलब सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। और अगर वाई को लेकर करते तो भी इतनी ही आती, और वाई के लिए हम क्या करते, तीन की वैल्यू निकाल लेते जो कि किसके बराबर हो जाती है, पिचहत्तर मिनट के बराबर, और Speed कितनी है आठ, तो आठ इंटू पिचहत्तर कर लेते, पिचहत्तर मिनट है, मिनट को घंटे में चेंज करते तो साठ का हम भाग दे देते। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर हमारा 15। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, दो धावक है 100 मीटर पर मिनट और 120 मीटर पर मिनट की गति से दौड़ते हैं, ठीक है। अगर दूसरा धावक दौड़ पूरी करने में पहले धावक से 10 मिनट कम समय लेता है तो दौड़ कितनी लंबी है ये आपको पूछ रहा है। सेम क्वेश्चन है वैसे ही जो हमने अभी किया, ठीक है। दो धावक है, ये फर्स्ट वाला है और ये सेकंड वाला है, ठीक है। क्या बोल रहा है आपको दोनों के लिए, Speed दे रखी है 100 मीटर पर मिनट, तो इसकी Speed कितनी है 100, इसकी कितनी है 120। तो रेशियो ले लेंगे हम Speed का, बिल्कुल ले लिया, कितना आ गया पांच और कितना आ गया छह, Speed का रेशियो परफेक्ट है। तो हमें पता है कि Distance सेम है तो Speed का रेशियो अगर इन्वर्स कर दूं तो टाइम का रेशियो बन जाएगा, ये हमने देखा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर दूसरा धावक जो है दौड़ पूरी करने में पहले से 10 मिनट कम लेता है, बिल्कुल सेकंड वाले के लिए टाइम की यूनिट वैसे भी पहले वाले से कम ही आ रही है, कितनी कम आ रही है वन, तो ये जो वन यूनिट है ये नंबर में किसके बराबर है, 10 मिनट के बराबर है, परफेक्ट है। चलिए हमें क्या निकालनी है, Distance निकालनी है। तो फर्स्ट और सेकंड दोनों ही जो रेसर है वो सेम Distance ट्रेवल कर रहे हैं, तो आप चाहें तो यहां से निकाल सकते हैं और आप चाहें तो यहां से निकाल सकते हैं। फर्स्ट वाले से ही ले लेते हैं, एक यूनिट का मतलब 10 मिनट है तो छह यूनिट का मतलब कितना होगा आपको पता चल गया 60 मिनट, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब 60 मिनट आ गया है टाइम और Speed चल रही है उसकी 100 मीटर पर मिनट, तो हमें Distance बतानी है, तो 100 मीटर पर मिनट है, बिल्कुल ठीक है, और ये टाइम कितना है 60 मिनट है, ये बिल्कुल ठीक है। तो ये हमारी Distance निकल कर यहाँ पर आ रही है। तो मैं देख सकता हूँ मिनट से मिनट तो कैंसिल हो गया, बिल्कुल हो गया, तो कितना आ गया Distance 6000 मीटर आ गया, लेकिन ऑप्शन किसमें है किलोमीटर में, तो हजार का भाग दे देंगे तो 6 किलोमीटर आ जाएगा, मतलब सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। यही अगर कैलकुलेशन हम सेकंड वाले के लिए करते तो भी आंसर सेम ही आता। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 के बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 17, 17 नंबर देखिएगा।
एक व्यक्ति ने स्टेशन ए से स्टेशन बी तक 40 किलोमीटर प्रति घंटे और बी से ए तक 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दूरी तय करी। मतलब ए से बी गया कितने की Speed से? 40 की Speed से। बी से ए वापस आया कितने की Speed से? 30 की Speed से। ठीक है, पूरी यात्रा में उसे, मतलब जाना और आना, पूरी यात्रा में उसे 6.3 घंटे लगे। ठीक है, तो ए और बी के बीच की दूरी कितनी है ये आपको पूछना है। ठीक है, बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ए से बी जाना कितने की Speed से? 40 की Speed से। बी से ए वापस आना कितने की Speed से? 30 की Speed से। Distance तो ए से बी तक की सेम है, लेकिन जाने और आने की Speed अलग अलग है तो टाइम भी अलग अलग होगा। ऐसा नहीं है कि टोटल 6.3 घंटे लग रहे हैं तो आधा आधा टाइम लगेगा, बिल्कुल भी नहीं है। टोटल टाइम कितना लग रहा है? 6.3। ए और बी के बीच की दूरी बताइए, बता देते हैं। जाते टाइम जो Distance है, आते टाइम भी वही Distance है, तो Distance आने जाने की दोनों सेम है, तो इसका मतलब क्या हम यहाँ पर आने जाने की एवरेज Speed निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो एवरेज Speed क्या हो जाएगी जब Distance सेम होती है और आपको दो Speed दे रखी होती है तब two S one S two upon S one plus S two, तो two S one S two upon S one plus S two, चालीस प्लस तीस कितना? सत्तर। ठीक है, जीरो से केवल जीरो कैंसिल कर दो, बाकी यूं का यूं रहने दो। तो Speed आ गई मेरे पास चार इंटू तीन कितनी? बारह, बारह इंटू दो कितनी? चौबीस, और ये कितना? जीरो, और ये कितना? सात। ये आ गई मेरे पास किलोमीटर पर आवर में Speed आ गई, किसकी? टोटल जर्नी की, एक तरह से मैं कह सकता हूँ। तो टोटल जर्नी का आपके पास क्या आ चुका है? टाइम भी आ चुका है जो कि क्वेश्चन में गिवन है। कितना गिवन है? 6.3। तो हमें क्या निकालनी है? हमें निकालनी है Distance. तो Distance क्या होता है? Speed into time. तो Speed कितनी है? 240/7। टाइम कितना है? 6.3 घंटे का। परफेक्ट है, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा, पॉइंट हटेगा, नीचे जीरो लगेगा, फिर ये जीरो कट जाएगा। तो हमने जीरो लगाया नहीं, सीधा पॉइंट से जीरो काट दिया। सात से इसको काट लेते हैं नौ बार। परफेक्ट है। चलिए, क्या ये जो Distance आ रही है ये ही Distance हमारा आंसर होगी क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि ये Distance कौन सी है? कंप्लीट Distance है। कंप्लीट कैसे? ए से बी और वापस बी से ए। लेकिन हमें कंप्लीट Distance नहीं बतानी है, हमें सिर्फ ये बताना है ए और बी के बीच की Distance कितनी है। तो जो भी ये Distance आएगी उसका आधा करेंगे तो वो वैल्यू आ जाएगी, तो इसका आधा यहीं पर कर लेते हैं। तो इसको टू से और डिवाइड कर देते हैं, तो ये आ गया कितना? बारह। ठीक है, बारह का नौ से करेंगे तो एक सौ आठ आएगा। तो एक सौ आठ किलोमीटर जो है वो ए से बी तक की Distance हमारी होगी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन, अठारह के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर एटीन, देखिएगा।
एक आदमी अपने घर से 27 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत गति से चलता है, ठीक है, और सात मिनट देरी से अपने कार्यालय ऑफिस पहुंचता है, ठीक है। यदि वह 45 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चले तो 17 मिनट पहले पहुंच जाएगा, चलो ये भी ठीक है। तो उसके घर से ऑफिस की दूरी क्या है ये हमें बतानी है, चलिए ठीक है। तो ये तो पता चल गया पहले वाले केस में और दूसरे वाले केस में दोनों ही केसेस में आदमी अपने घर से ऑफिस ही जा रहा है, तो इसका मतलब दोनों ही केसेस में Distance जो है वो हमारी क्या है, कॉमन है। चलिए फिर तो फर्स्ट वाला केस क्या है, 27 किलोमीटर प्रति घंटा है, Speed हमें पता है। सेकंड वाले केस में Speed हमें पता है 45 किलोमीटर प्रति घंटा, परफेक्ट है। Speed का रेशियो हम निकालते हैं तो कैंसिल कर सकते हैं इसको आराम से, 9 से 3 बार और 9 से 5 बार। तो टाइम क्या होगा इसका, इन्वर्स होगा, क्योंकि Distance तो घर से ऑफिस की फिक्स रहेगी, तो टाइम इसका इन्वर्स हो गया, ठीक है। अब टाइम में फर्क कितने का आ रहा है वो जरा हम देख लेते हैं। एक बार तो सात मिनट देरी से पहुंचता है, फॉर एग्जाम्पल ऑफिस पहुंचने का टाइम है कितना, कुछ भी मान सकते हैं वैसे तो, लेकिन हमने एक आइडियल टाइम मान लिया और वो आइडियल टाइम हमने मान लिया कौन सा, मान लेते हैं नौ बजे का सुबह, कुछ और भी मान सकते हैं। तो एक बार सात मिनट देरी से पहुंचता है, मतलब नौ बजकर सात मिनट पर पहुंचता है, ये बात हो गई, बिल्कुल ठीक है। और एक बार क्या करता है, पैंतालीस की Speed से जाता है तो सत्रह मिनट पहले ही पहुंच जाएगा। सत्रह मिनट पहले मतलब आठ पैंतालीस, दो और कम कर लेते हैं, आठ तैयलीस पर ही पहुंच जाएगा, परफेक्ट है। तो इसका मतलब यहां से यहां तक टाइम कितना है वो देख लीजिए। तो ये तो हो गए आपके कितने, सत्रह मिनट, और ये हो गए सात मिनट, तो सत्रह और सात कितने हो गए, चौबीस मिनट। तो इसका मतलब चौबीस मिनट का फर्क आ रहा है, परफेक्ट है। चलिए, तो आपको पूछ रहा है उनके घर से ऑफिस की दूरी क्या होगी वो बताइए, तो बता देते चौबीस मिनट है, ठीक है। अब चौबीस मिनट को घंटे में बदल लूं तो क्या कर लोगे, साठ का भाग दे दोगे, छह से ये जाएगा छह चौक चौबीस, फिर ये चार और नीचे दस है तो ये दो और ये कितना हो जाएगा पांच, ये घंटों में आ चुका है। अब देखिए दो बटा पांच घंटे किसके बराबर है, इनके डिफरेंस मतलब दो यूनिट के बराबर है, तो दो यूनिट का मतलब दो बटा पांच घंटे हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। तो एक यूनिट का मतलब कितना होगा, दो बटा पांच अपॉन में दो चला जाएगा, मतलब एक बटा पांच घंटे होगा, बिल्कुल होगा। अब अब आप चाहें तो पांच यूनिट की वैल्यू निकाल लें ताकि टाइम पता चल जाएगा, और टाइम पता चल जाएगा और Speed आपको पता है तो वहां से आप निकाल सकते हैं। तो देख लेते हैं, तो देखिएगा, तो एक यूनिट का मतलब एक बटा पांच घंटे है, तो पांच यूनिट का मतलब कितना होगा, पांच यूनिट का मतलब हो जाएगा एक बटा पांच इंटू पांच, मतलब एक घंटा हो जाएगा। बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
सही है ना। एक घंटा हो गया। अब एक घंटा हो गया तो एक घंटे का समय लगता है किस Speed से, 27 की Speed से। तो इसका मतलब हमें क्या निकालनी है, Distance निकालनी है। तो Distance क्या होता है, Speed इंटू टाइम होता है। तो Speed कितनी है 27, टाइम कितना है एक घंटा, तो 27 इंटू एक करोगे तो आंसर कितना आएगा 27 किलोमीटर। फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, सही है। चलिए इसको करने का एक और तरीका है, डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, वो डायरेक्ट फॉर्मूला भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और वो फॉर्मूला क्या होता है, वो फॉर्मूला होता है Distance के लिए सीधा सीधा जो भी आपको Speed दे रखी है एस वन एस टू, जैसे कि दे रखी है 27 और चौपन, तो 27 इंटू चौपन कर लेते हैं। नीचे आ जाता है इन दोनों का डिफरेंस, किसका, जो Speed है उनका डिफरेंस। तो 27 और चौपन का डिफरेंस कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, 27 हो जाएगा। और यहाँ आ जाता है जो आपका Speed है, सॉरी जो आपका टाइम है उसका डिफरेंस। तो टाइम का डिफरेंस मैं देखूं तो कितना आया था, ये यहां से यहां तक का टाइम लेना है तो ये आया था 24 मिनट, और मिनट को घंटे में चेंज करते हैं तो 60 से हम क्या कर लेते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। कैंसिल होने के लिए बिल्कुल कैंसिल हो गया। और करें इसको 6 से ये चला गया 4, ये कितना 2 और ये कितना 5, ठीक है। फिर अगर इसको करें चौपन का अगर हम डबल तो कितना आ रहा है, चौपन का डबल 108, और 108 को अगर हम 5 से करेंगे two S one S two upon S one minus S two. चलिए यही ठीक है, इसमें वैल्यू अभी बाद में देखेंगे और कोई क्वेश्चन आएगा उसमें देखेंगे। ये मेथड लग तो सकता है, लेकिन यहाँ पर वैल्यू जो है वो मिनट और घंटे में चेंज करके अगले वाले क्वेश्चन में हम लगाकर देखेंगे, जहां पर यूनिट जो है वो सेम होगी तब। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 19, उसके बारे में क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 19वां। देखिए दो व्यक्ति हैं राम और श्याम, ठीक है, एक साथ दो बिंदुओं ए और बी से, लिखा हुआ होगा यहाँ पर ए और बी, ठीक है, ए और बी से सुबह 9 बजे क्या करते हैं, विपरीत दिशा में चलना प्रारंभ करते हैं, मतलब एक दूसरे की ओर चलते हैं। उनमें से प्रत्येक दूसरे के शुरुआती बिंदु से चलता है, मतलब इस तरीके से एक दूसरे की ओर मूव कर रहे हैं वो लोग, सुबह 9 बजे मूव कर रहे हैं। एक दूसरे को पार करने के बाद राम और श्याम को अपने गंतव्य तक पहुंचने में 80 और 45 मिनट का समय लग रहा है, तो वे एक दूसरे से किस समय मिले होंगे, ठीक है। देखिएगा पहले आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझाता हूं ताकि ये क्वेश्चन और आने वाले क्वेश्चन जो है वो आराम से हो सके। तो क्या कॉन्सेप्ट है देखिए, जैसे यहाँ अभी हम क्वेश्चन की बात नहीं कर रहे, यहाँ कोई बिंदु है ए, यहाँ कोई बिंदु है बी, इधर से उधर कोई जा रहा है S1 की Speed से, उधर से इधर कोई आ रहा है S2 की Speed से। परफेक्ट है, कहीं ना कहीं बीच में डेफिनेटली मिलेंगे, मान लेते हैं इस पॉइंट पर दोनों मिलते हैं। तो मिलने के बाद में जो ये ए से रवाना हुआ था S1 की Speed से, उसको मिलने के बाद बी तक पहुंचने में T1 का टाइम लग रहा है, मिलने के बाद, शुरू से नहीं, मिलने के बाद।
और जो बी से रवाना हुआ था वो जब यहाँ पर ए से मिल गया तो मिलने के बाद उसको ए तक पहुँचने में S2 वाले को ए तक पहुँचने में T2 का टाइम लग रहा है, मिलने के बाद T2 लग रहा है, शुरू से T2 नहीं लग रहा है। तो इन चारों में एक रिलेशन देते हैं हम, S1 upon S2 is equals to root of T2 upon T1, ठीक है। इसका डेरिवेशन है पूरा, लेकिन वो काम का नहीं है, डायरेक्ट आप वैल्यू याद रख सकते हैं। तो हमें इसमें ध्यान क्या रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है, हमें ध्यान यहाँ रखना है कि जो Speed हमने यहाँ पर लिखी है उसको मिलने के बाद जो आगे पहुँचने में टाइम है वो उसके क्रॉस में नीचे हमें लिखना है, ठीक है। और एक और रिलेशन दे सकते हैं टी, जो कि क्या होता है root of T one into T two. ये टी कौन सा टाइम है, ये टी वो टाइम है जब ए यहां और बी यहां पहुंचा, मतलब जब दोनों मिले, दोनों एक साथ रवाना हुए सुबह, जैसे कि क्वेश्चन कह रहा है नौ बजे, तो सुबह नौ बजे रवाना हुए, तो नौ बजे रवाना हुए थे, आधे घंटे मान लेते आधे घंटे बाद मिले, तो इसने यहां से यहां तक आधे घंटे तक दूरी तय करी और इसने यहां से यहां तक आधे घंटे तक दूरी तय करी, तो ये जो टाइम है टी आधा घंटा, वो हम निकाल सकते हैं T one into T two को मल्टीप्लाई करके उसका स्क्वायर रूट लेकर। पूरा इसका भी डेरिवेशन है, लेकिन वो करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट इसको अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब हमारे क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है दो व्यक्ति है राम और श्याम, एक साथ दो बिंदुओं से ए और बी से सुबह नौ बजे चलते हैं, दोनों साथ में रवाना हुए, साथ में रवाना होने भी चाहिए, ठीक है, नहीं होंगे तो हम जो वैल्यू आएगी, जो टाइम आएगा उसको सेट करेंगे, कैसे आगे क्वेश्चंस में देखेंगे। विपरीत दिशा में चल रहे हैं और एक दूसरे के शुरुआती बिंदु से चलते हैं, ठीक है। एक दूसरे को पार करने के बाद देखें, माना इधर से राम आ रहा है और उधर से जो है वो कौन आ रहा है, श्याम आ रहा है। एक दूसरे से यहां मिल लिए ये लोग, तो एक दूसरे से मिलने के बाद राम और श्याम को अपने गंतव्य तक पहुंचने में 80 और 45 मिनट लगे। तो राम यहां मिला इससे, तो आगे जाने में 80 मिनट लगाए जहां तक उसे जाना था। श्याम यहां मिला इससे, आगे जाने में 45 मिनट लगाए जहां तक उसे जाना था, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, तो बताइए एक दूसरे को किस समय वो मिलेंगे। 9 बजे रवाना हुए, ये हमें टाइम पता है, तो कितने टाइम बाद मिलेंगे वो निकाल लेते हैं, टी वन टी टू का मल्टीप्लाई करके स्क्वायर रूट लेकर। तो टी वन टी टू किसे भी मान सकते हैं अभी तो, ठीक है, क्योंकि एस वन की बात नहीं हुई है, एस टू की बात नहीं हुई है, इसलिए तो टाइम जो आएगा रूट ऑफ अस्सी इंटू पैंतालीस आ जाएगा। तो देखिएगा 80 इंटू कितना, 45, ये भी मिनट में है, ये भी मिनट में है, तो मिनट इंटू मिनट करेंगे तो मिनट का स्क्वायर हो जाएगा, और मिनट के स्क्वायर का स्क्वायर रूट करूंगा तो जो यूनिट आएगी वो तो फिर से मिनट में आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। अब वैल्यू क्या आ रही है वो देख लेते हैं।
पैंतालीस के मैं टुकड़े कर सकता हूँ नौ इंटू पांच, बिल्कुल ठीक है। अस्सी के हम टुकड़े कर सकते हैं कितना, आठ इंटू दस करते हैं और दस करेंगे तो पांच इंटू दो होगा और ये दो इसको देते हैं तो कितना हो जाएगा, ये सोलह इंटू पांच हो जाएगा, ठीक है। तो इसको सोलह इंटू पांच से कर लेते हैं, वो ज्यादा सही रहेगा, दो बार नहीं तोड़ना पड़ेगा। तो इसको लिख सकते हैं सोलह इंटू पांच, ठीक है। अब इसका स्क्वायर रूट करना है, कर लेते हैं। सोलह का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा चार, नौ का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा तीन, तो चार इंटू तीन कितना हो गया बारह, ठीक है। पांच इंटू पांच पच्चीस है, पच्चीस का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा पांच, ठीक है। तो कुल मिलाकर हो गया चार तीन और पांच, तो चार तीन और पांच स्क्वायर रूट हो गया, तो चार इंटू तीन कितना बारह, बारह इंटू पांच कितना साठ। तो साठ मिनट आ रहा है और साठ मिनट को हम घंटे में चेंज कर ले तो एक घंटा हो जाएगा। तो एक घंटे का उनको समय लगेगा आपस में मिलने के लिए। तो नौ बजे रवाना हुए हैं, एक घंटे बाद मिलेंगे, मतलब दस बजे मिल जाएंगे। तो दस बजे मैं देख सकता हूं कौन सा सेकंड ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। चलिए, ये था क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, देखिए। दो रेलगाड़ियां हैं पी और क्यू, क्रमशः दिल्ली और कानपुर से एक दूसरे की ओर अपनी यात्रा शुरू करती है, ठीक है। जब वे एक दूसरे को पार कर लेगी तब ट्रेन पी और क्यू को अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए पच्चीस घंटे और सोलह घंटे का समय लगेगा, ठीक है। ट्रेन जो है क्यू की गति, जो ट्रेन है हमारी क्यू, उसकी Speed हमें दे रखी है चालीस किलोमीटर पर आवर है, तो दिल्ली और कानपुर के बीच की दूरी कितनी है ये हमें पूछा है। बिल्कुल बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिएगा, ये क्यू हो गया, ये पी हो गया, ठीक है। पी और क्यू क्रमशः दिल्ली और कानपुर से, ये दिल्ली हो गया और ये कानपुर हो गया, परफेक्ट है। दिल्ली और कानपुर से एक दूसरे की ओर अपनी यात्रा शुरू करते हैं, ये उधर और ये इधर, कोई दिक्कत नहीं है। जब पी और क्यू अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए क्रमशः पच्चीस घंटे और सोलह घंटे का समय लेती है, कब लेती है? जब वो एक दूसरे को पार कर लेगी तब, मतलब मिल लेगी तब। मान लेते हैं यहां पर दोनों मिले, ठीक है। तो एक दूसरे को पार कर लेगी तब ट्रेन पी और क्यू गंतव्य तक पहुंचने के लिए पी तो पच्चीस घंटे लेगी, मतलब यहां से यहां तक जाने में लगेंगे पच्चीस घंटे, ठीक है। और क्यू को यहां से यहां तक जाने में लगेंगे कितने, सोलह घंटे, ये भी ठीक है। हमें Speed दे रखी है, ट्रेन क्यू की Speed कितनी है फोर्टी, तो ट्रेन क्यू की Speed आपको दे रखी है फोर्टी किलोमीटर पर आवर। क्या ट्रेन पी की Speed पता है? नहीं पता। क्या पूछी है? नहीं पूछी है। आपको केवल Distance पूछी है इन दोनों के बीच की, ठीक है। निकाल लेते हैं।
तो पहले तो ट्रेन पी की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो निकालते ट्रेन पी की वैल्यू कैसे, जो अभी अभी बताया था। पी की स्पीड पता नहीं है, क्यू की स्पीड कितनी है 40, तो S one upon S two is equals to root of T two upon T one. तो T two upon T one कैसे, मतलब जो स्पीड आप यहाँ पर ऊपर लिख रहे हो उसको टाइम कितना लगता है मिलने के बाद, वो उसके क्रॉस में लिखना है। तो P स्पीड ऊपर लिखिए तो P को मिलने के बाद कितना टाइम लगता है 25 घंटे, वो क्रॉस में लिखो, यहाँ क्या आ जाएगा 16। 16 और 25 को मैं कह सकता हूँ 4 और कितना हो गया 5, 5 से मैं ये काट सकता हूँ कितना हो गया 8, 8 का 4 से कितना हो गया 32। तो P जो है उसकी हमारे पास स्पीड आ चुकी है 32 किलोमीटर प्रति घंटा, कोई इशू नहीं, ठीक है। अब अब आपको डिस्टेंस बतानी है, बता देते हैं। देखिए P आ रही है 32 की स्पीड से, बिल्कुल आ रही है, यहां मिल रही है, बिल्कुल मिल रही है, मिलने के बाद 25 घंटे का समय ले रही है। तो क्या यहां से यहां तक की डिस्टेंस मैं बता सकता हूं? बिल्कुल बता सकता हूं। कैसे? 32 की स्पीड से जाना है, 25 घंटों में जाना है, तो इसका मतलब डिस्टेंस क्या हो गया, स्पीड इंटू टाइम, ठीक है, बिल्कुल सही है। फिर Q आ रही है, यहां से आ रही है, कहां मिल रही है, यहां मिल रही है, मिलने के बाद यहां से यहां तक की डिस्टेंस कितने घंटे में तय कर रही है, 16 घंटे में। तो क्या मैं यहां से यहां तक की डिस्टेंस बता सकता हूं? बिल्कुल बता सकता हूं। कैसे? 40 की स्पीड यहां से यहां तक चली जा रही है, बिल्कुल जा रही है, कितना टाइम लिया जा रहा है, लिया जा रहा है टाइम 16 घंटे का, तो स्पीड इंटू टाइम कर दूं तो ये वाली डिस्टेंस आ जाएगी। तो इस डिस्टेंस और इस डिस्टेंस को ऐड कर दूं तो टोटल डिस्टेंस आ जाएगी, और वही हमें पूछा है। तो कर लेते हैं, 16 का 4 से कर लेते हैं, कितना हो गया 64, तो 640 तो ये हो गया, कौन सा, ये रहा। फिर 32 का 25 से कर लेते हैं तो कितना आ जाएगा, 32 का 25 से कर लेंगे तो 25 थी 75, ठीक है, चार सात सौ पचास, और 50 कर लेंगे तो 800 हो जाएगा, ये लीजिए 800 और 600 को जोड़ लो तो कितना हो गया 1440, मतलब फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई 1440 किलोमीटर। चलिए ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 21, देखिएगा। 21 आपको कह रहा है एक व्यक्ति जो है 42 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से चल रहा है। वह प्रत्येक 13 किलोमीटर के बाद 9 मिनट का आराम करता है, उसे 91 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, ये आपको पूछा जा रहा है। समय क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितनी है 91 किलोमीटर, स्पीड कितनी है आपकी 42 किलोमीटर, सही है ना, 42 किलोमीटर ही तो है, हर 13 किलोमीटर के बाद 9 मिनट का आराम करता है, ठीक है। चलिए तो अगर 91 किलोमीटर की Distance वो 42 किलोमीटर प्रति घंटे से चलता है, नॉन स्टॉप जाता है, तो कितना समय लेता है वो हम देख लेते हैं। ऑप्शन किसमें चल रहे हैं आपके मिनट में, तो मिनट में चल रहे हैं तो 91 किलोमीटर प्रति घंटा था, बिल्कुल था। 42 क्या था आपके पास, 42 Speed, एक सेकेंड टाइम बताना है ना, तो टाइम हो जाएगा Distance, बिल्कुल ठीक है, Distance कितनी है 91 किलोमीटर, ठीक है, और Speed कितनी है 42 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब देखिए टाइम जो है वो मिनट में बताया जा रहा है, ठीक है, तो ये किलोमीटर है, ये किलोमीटर पर आवर है, तो पर आवर को घंटे में बदल लेते हैं तो 60 आ जाएगा नीचे, तो पर मिनट हो जाएगा, ये तो कैंसिल हो जाएगा, 60 का चला जाएगा ऊपर, तो 91 अपॉन 42 और ये 60 का आ गया ऊपर, ये मिनट में आ रहा है। तो क्या ये हमारा आंसर होगा क्या? नहीं, ये आंसर तो कब होता जब वो नॉन स्टॉप जाता, बिना रुके जाता, लेकिन रुक रहा है तो ठीक है उसको भी ऐड करेंगे, पर पहले ये कितना है वो टाइम देखते हैं। तो कर लेते हैं इसको, जैसे भी ये कैंसिल हो रहा है तो छह से कर लेते हैं इसको, ये तो हो जाएगा कितनी 10 बार, और ये हो जाएगा आपके 7 बार, ठीक है। फिर 7 से इसको कर लेते हैं, 7 से ये चला गया एक बार, फिर कितना बचेगा 21, तो ये चला जाएगा 3 बार। 130 मिनट तो आपके पास इस तरीके से आ चुके हैं, पर ऑप्शन में तो है ही नहीं 130, तो अभी तो टाइम और लग रहा है ना, कैसे देखिएगा। अब आपको पता है कि 91 किलोमीटर जाना है, हर कितने 13 किलोमीटर के बाद उसको रुकना है, तो 91 में 91 में अगर 13 से मैं डिवाइड करूं, 91 किलोमीटर तक जाना है तो 13 किलोमीटर के बाद आप हर बार रुकोगे, तो 91 अपॉन 13 करने पर हमें ये पता चल जाएगा कि हर बार आपको 9 मिनट रुकना है, तो रुकना कितनी बार है वो देखते हैं। तो 13 से हम इसको करें तो कितनी बार हो रहा है, 7 बार, तो 7 बार पूरा पूरा जा रहा है, इसका मतलब आप 7 बार रुकोगे। लेकिन जब 7वीं बार रुकोगे तब तो 91 किलोमीटर आपका कंप्लीट हो चुका होगा, तो आप स्टॉपेज कितनी बार लगाओगे, 6 बार लगाओगे, और हर स्टॉपेज कितने टाइम का लगा रहे हो आप, 9 मिनट का, तो 6 इंटू नौ कर लेते हैं, तो कितने मिनट, चौपन मिनट आप आराम भी कर रहे हो। तो चौपन मिनट और 130 मिनट इसको जोड़ लेते हैं, वो हमारा टोटल टाइम बता देगा। तो 184 मिनट आएगा, तो 184 जो है वो हमारा टाइम टोटल लगेगा। ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ऑप्शन चेंज कर लेते हैं, ये कर लेते हैं कितना 184 मिनट। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा हमारा, चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि कैलकुलेशन हमारी सही है, 91 किलोमीटर है, 42 किलोमीटर पर आवर की Speed से जा रहा है, इसको चेंज कर दिया हमने, कैंसिल करके ये कितना आ गया आपके पास, ये 10 हो गया और ये 7 और 7 से ये हो गया कितना, तेरह एक सौ तीस मिनट ये हो गए, इसमें कोई समस्या नहीं है। तेरह से ये चला गया आपके कितनी बार, तेरह से ये चला गया आपके सात बार, तो सात स्टॉपेज लग गए, उसमें से एक कम हो जाएगा, छह बचेंगे, छह इंटू नौ चौपन होगा और ये वन एटी फोर आपका सही आ रहा है। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 22, देखिए जरा। एक कार ने एक यात्रा टी घंटों में तय करी है, ठीक है, यदि इसकी औसत चाल x किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती तो यात्रा y घंटे कम में पूरी हो जाती, तो यात्रा कितनी लंबी थी ये बताइए। ठीक है, चलिए तो यहां पर हम देख सकते हैं कि कार ने एक यात्रा टी घंटों में तय करी है, टाइम दे रखा है टी, या यदि इसकी औसत चाल x किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती तो यात्रा y घंटे कम में पूरी हो जाती, तो यात्रा कितनी लंबी थी। तो इसका मतलब Distance निकालना है, तो Distance तो Speed इंटू क्या होगा, टाइम होगा। परफेक्ट है, ठीक है, तो Speed इंटू टाइम होगा अगर, तो Speed के लिए क्या है आपके पास, x और y है, Speed तो x ही है ना, औसत चाल x किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती है तो y घंटे कम, ठीक है। तो यहां से अगर हम देखें तो Distance जो है, Speed किस पे दे रखी है, किलोमीटर पर आवर, ये ले रखा है किलोमीटर पर आवर। टाइम किस पे दे रखा आपको, नंबर ऑफ आवर्स में, ठीक है। तो इसका मतलब जो भी आपको ये कैलकुलेशन दे रखी है, एक्स वाई में आपको नहीं पढ़ना है, आप यूनिट पर जाइए, इसकी यूनिट किलोमीटर में आनी चाहिए तो आपका आंसर सही हो जाएगा। अब एक्स क्या है आपका, एक्स है आपका क्या Speed, तो ये किसमें है, किलोमीटर पर आवर में, परफेक्ट है। टी और वाई दोनों ही क्या है टाइम, तो ये क्या हो गया आपका, देखिए ऐसे लिखते हैं, एक्स क्या है किलोमीटर पर आवर, क्यों, क्योंकि एक्स क्या है आपकी, एक्स आपकी Speed है ना, इसलिए, ठीक है। टी माइनस वाई, तो टी और वाई दोनों ही टाइम है, तो ये time minus time, number of hours minus number of hours करोगे तो यूनिट नंबर ऑफ आवर्स में ही आएगी, ठीक है। टी और वाई, तो टी और वाई फिर से number of hours, number of hours है, तो ये एक से एक तो नंबर ऑफ आवर्स कैंसिल हो गया, ये यूनिट बच रही है, लेकिन यूनिट तो किसमें आनी चाहिए, यूनिट तो किलोमीटर में आनी चाहिए क्योंकि Distance है इसलिए, तो ये तो नहीं होगा, ठीक है। वैल्यू 14 है तो 14 14 तो कुछ आएगा नहीं वैल्यू, तो इसको देखते हैं। एक्स क्या है kilometre per hour, T minus Y क्या है नंबर ऑफ आवर्स, टी क्या है नंबर ऑफ आवर्स, बिल्कुल सही है, और वाई माइनस वन है तो वाई भी नंबर ऑफ आवर्स है, तो ये आ गया number of hours minus one. अब मैं यहाँ पर देखूं तो ये कैंसिल हो गया, बिल्कुल कैंसिल हो गया, और ये भी कैंसिल हो गया क्योंकि इसकी पावर वन है, इसकी पावर माइनस वन है, तो वन और माइनस वन दोनों ऐड होकर जीरो हो जाएगी, तो केवल किलोमीटर बच रहा है। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा आपका, सेकंड ऑप्शन होगा, ये भी आपका ऑप्शन नहीं होगा, सही है। तो हमने कैलकुलेशन ही नहीं करी, हमने यूनिट पकड़कर, क्योंकि Distance की यूनिट किलोमीटर में होनी चाहिए, तो एक ही ऑप्शन जो है वो यूनिट किलोमीटर में दे रहा है, वही हमारा सही आंसर है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 के बारे में।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 23 देखिएगा। कार की गति प्रत्येक एक घंटे के बाद में दो किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ जाती है, ठीक है। यदि पहले एक घंटे में तय की गई दूरी 35 किलोमीटर थी तो 12 घंटों में तय की गई कुल दूरी कितने किलोमीटर होगी ये हमें बताना, ठीक है। तो इसका मतलब पहले एक घंटे में तय की गई दूरी 35 किलोमीटर है, सबसे पहले 35 किलोमीटर तय दूरी तय कर रहे हैं, फिर दो किलोमीटर हर बार बढ़ रहा है, एक एक घंटे बाद सैंतीस हो गया, उनचालीस हो गया, इकतालीस हो गया, ऐसे ये चलता रहेगा और 12 घंटों तक हमें इसे चलाना है, ठीक है। तो टोटल Distance कितनी होगी ये आपको पूछ रहा है। तो एक तरह से देखें तो ये हमारे सामने समानांतर श्रेणी मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एपी बन रही है। एपी क्या होती है? A, A plus D, A plus two D, A plus three D, ऐसे करते करते A plus N minus one D. Perfect है, ठीक है। एन क्या होता है? जो एनवा पद होता है वो, और यहाँ हमारे पास एनवा पद कौन सा है? बारहवां पद है, तो हमें इसका टोटल निकालना है। तो एस एन क्या होता है? सम ऑफ एन टर्म्स क्या होता है एपी में? N by two, two A plus N minus one into D, ये होता है एनवा पद। तो हमें एस एन निकालना है, मतलब बारह पदों का योग निकालना है एक तरह से। तो एन कितना है? बारह बटा दो टू ए, ए होता है फर्स्ट टर्म जो कि कितना है? पैंतीस, ठीक है। Two A plus N minus one, बारह माइनस एक, और डी क्या होता है? जो कॉमन डिफरेंस होता है, जो कि कितने का दिख रहा है आपको सब जगह दो दो का, इसकी वैल्यू आपको बतानी है। बस आगे हमारा आंसर तो ये कितना हो गया? छह, पैंतीस का डबल कितना? सत्तर, बारह में से एक गया ग्यारह, ग्यारह का दो से गुणा किया बाईस, सत्तर और बाईस को जोड़ लिया मैंने तो सत्तर और बाईस कितना हो गया आपके पास? नाइन्टी टू, ठीक है। अब इसका गुणा कर लेते हैं, छह का दो से बारह, चौपन और एक कितना? पचपन, पांच सौ बावन आएगा, जो कि हमारा सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर 23। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा। एक बस है जो कि 21 किलोमीटर प्रति घंटे की प्रारंभिक गति से चलना आरंभ करती है तथा उसकी गति में प्रत्येक घंटे में 3 किलोमीटर प्रति घंटे की वृद्धि होती है, तो दो सौ बावन किलोमीटर की दूरी तय करने में वह कितने घंटे का समय लेगी? सेम अभी जो क्वेश्चन किया था वही है। वहां पर नंबर ऑफ टर्म्स जो 12 थी वो हमें पता था और एस एन टोटल निकालना था। यहाँ टोटल पता है और नंबर ऑफ टर्म्स हमें निकालनी है, तो फॉर्मूला तो वही लगेगा। पहले तो क्या सीरीज बन रही है वो देख लेते हैं। 21 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से शुरू होती है, ठीक है, और उसकी गति में प्रत्येक घंटे में 3 किलोमीटर की क्या होती है? वृद्धि होती है। तो 21 और 3 24, 24 और 3 27, 27 और 3 30, 30 और 3 33, ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। चलिए तो इसका मतलब कहां तक चलेगा, वही नंबर ऑफ टर्म्स हमें निकालनी है। एस एन सम दे रखा है इस अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का एक तरह से दो सौ बावन, एन कितना है पता नहीं, बाई टू, टू ए, ए कितना है इक्कीस, तो इक्कीस इंटू टू कर लूं, डबल कर लूं इसका तो बयालीस, plus N minus one, N कितना है वही निकालना है, पता नहीं है, डी कितना है वो पता है कितना है तीन है। बस हो गया हमारा काम। 252 इधर लेकर आ जाऊं या फिर ऐसे ही रहने देते हैं एक बार, क्योंकि वैल्यू बढ़ जाएगी इधर लाने से। तो तीन अंदर जाएगा थ्री एन होगा, तीन अंदर जाएगा माइनस का तीन होगा, बयालीस में से आप तीन कम करोगे तो कितना होगा उनचालीस होगा, और ये क्या है थ्री एन है, परफेक्ट है। चलिए अब दो तरीके हैं आपके पास, क्या, या तो इसको सॉल्व करके आप एन की वैल्यू ले लीजिए, और या फिर जो ऑप्शन दे रखा है वहां से एन की वैल्यू लेकर इसमें रख लीजिए, जहां दो सौ बावन आ जाएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन उठाते हैं हम छह, छह बटा दो करूंगा कितना होगा तीन, बिल्कुल सही है। उनचालीस प्लस तीन इंटू छह है ये, तो छह इंटू तीन कर लूंगा तो कितना हो जाएगा अठारह, तो उनचालीस चालीस और अठारह कितना अट्ठावन, एक कम कर लूं तो कितना हो गया सत्तावन। क्या सत्तावन का तीन से गुणा करने पर दो सौ बावन आ रहा है? नहीं आ रहा है, तो पहला ऑप्शन तो हमारा आंसर नहीं है। दूसरा पकड़ते हैं पांच, मैं पांच करूंगा पांच बटा दो होगा, पॉइंट में आएगा, पॉइंट वाले को अभी इग्नोर करते हैं। तीसरा ऑप्शन पकड़ते हैं आठ, आठ बटा दो करूंगा चार, बिल्कुल ठीक है, उनचालीस बिल्कुल ठीक है, तीन इंटू चार कितना बारह, बिल्कुल ठीक है, उनचालीस में बारह जोड़ो, चालीस में बारह कितना बावन, एक कम इक्यावन, इक्यावन का चार से गुणा करो तो इक्यावन का चार से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा इक्यावन, और ये टू फिफ्टी टू क्या आ रहा है क्या नहीं, तो एट में वापस देख लेते हैं, एट बाई टू किया फोर हो गया, ठीक है, या एट रखना है, चार नहीं रखना है, एट रखना है ना, एन है ना, तो तीन इंटू कितना होगा ये आठ, आठ इंटू तीन कितना हो गया एक तरह से चौबीस, तो थर्टी नाइन फोर्टी, फोर्टी और चौबीस कितना हो जाएगा आपके पास सिक्सटी फोर, एक कम कर लूं तो सिक्सटी थ्री हो गया। चलिए अब इनको ऐड कर लेते हैं, तो ये हो गया कितना नब्बे, नाइन्टी नाइन, और ये कितना हो गया आपके पास एक सौ दो, एक सौ दो का हम किससे गुणा कर लें तो एक सौ दो का चार से, अच्छा फिर यहां भी तीन रख दिया था क्या, अठारह था, चलिए एक सेकेंड इसी को वापस चेक करते हैं। सिक्स बाई टू कितना थ्री, थर्टी नाइन, ये सिक्स रखना है तो छह इंटू तीन कितना अट्ठारह होगा, ये लीजिए अट्ठारह, इनको ऐड कर लेते हैं तो चालीस हो गया, चालीस हो गया, सत्तावन हो गया, सत्तावन का तीन से कर लेंगे तो सात चौदह इक्कीस, नहीं ये तो नहीं सेट हो रहा, पांच वाला अभी नहीं लेते, आठ वाला लेते हैं फिर।
तो आठ बटा दो कितना, चार, थर्टी नाइन, ठीक है, आठ का तीन से आठ सोलह चौबीस, तो थर्टी नाइन और एक कितना फोर्टी हो गया, तो फिर ये कितना हो गया आपके पास पचास और साठ, साठ और तीन कितना हो गया आपके पास तिरसठ, ठीक है। तो चार इंटू तिरसठ करते हैं, सही हो रहा है ये तो, चार तीन बारह, छह चौक चौबीस और एक पच्चीस, ठीक है, वो ऑप्शन सेट हो रहा है। तो ऑप्शन कौन सा सही है, सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। चलिए कितना आ गया, टू फिफ्टी टू आ गया और वही टू फिफ्टी टू इधर पड़ा है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, देखिए, एक रेलगाड़ी पैंतालीस मिनट में एक निश्चित दूरी तय करती है, यदि इसकी गति पांच किलोमीटर प्रति घंटा कम कर दी जाए तो उतनी ही दूरी तय करने में तीन मिनट का अधिक समय लगेगा, ठीक है। तो वो दूरी कितनी है वो हमें बतानी है। चलो ठीक है, तो पहले स्पीड क्या है, इसकी गति पांच किलोमीटर प्रति घंटा कम कर दी जाए तो उतनी ही दूरी तय करने में तीन मिनट अधिक समय लगेगा। चलो ठीक है, तो डिस्टेंस तो सेम है, ठीक है। तो पहले कितना टाइम लग रहा है, पैंतालीस मिनट का, ठीक है, फिर तीन मिनट क्या हो गए अधिक लग गए, मतलब अड़तालीस मिनट का। तो क्या डिस्टेंस सेम है, तो टाइम का रेशियो जो आएगा, जैसे कि ये आ रहा है, ये आ गया कितना आपके पंद्रह और ये कितना सोलह, तो जो टाइम का रेशियो आया उसका इन्वर्स कर दूं तो क्या मेरे पास स्पीड का रेशियो आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा, क्योंकि बोल रहा है सेम डिस्टेंस है इसलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो अब ये मेरे पास स्पीड का रेशियो आ गया और स्पीड में फर्क आ रहा है, पहले 16 यूनिट थी अब 15 यूनिट है, मतलब पहले से एक यूनिट क्या हो गई, कम हो गई। तो ये भी बोल रहा है कि पहले से 5 किलोमीटर प्रति घंटा उसने स्पीड क्या कर दी, कम कर दी, तो वन यूनिट की वैल्यू किसके बराबर आ गई, पांच किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर आ गई। तो आपको क्या निकालनी है, डिस्टेंस निकालनी है, तो वही बात होगी, आप चाहे तो यहां से निकाल सकते हैं और आप चाहे तो यहां से निकाल सकते हैं। कैसे, वन यूनिट का मतलब फाइव किलोमीटर पर आवर है, तो सोलह यूनिट का मतलब कितना होगा, पांच इंटू सोलह कर लेते हैं, कितना हो जाएगा पचास और छह इंटू पांच कितना तीस, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो इसका मतलब सोलह यूनिट का मतलब अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। कितना टाइम ले रहा है, पैंतालीस मिनट। तो कोई अस्सी की स्पीड से जा रहा है और पैंतालीस मिनट तक जा रहा है तो डिस्टेंस बता सकता हूँ, speed into time, time पैंतालीस मिनट है, मिनट को घंटे में चेंज कर लेंगे तो साठ का भाग दे देंगे, तो ये आ गया नंबर ऑफ आवर्स। ये कैंसिल हो गया, जो भी आंसर आएगा वो किलोमीटर में आएगा। कैंसिल करते हैं, जीरो से जीरो, और कुछ कैंसिल हो रहा है, ये लो चार और ये लो तीन, ये हो गया कितना पंद्रह, पंद्रह का चार से कितना साठ, मतलब कौन सा ऑप्शन सही हो गया आपका, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स के बारे में।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा। 26 आपको कह रहा है दो चींटियां हैं ए और बी, एक बिंदु पी से एक ही समय में वृत्त से शुरू होती है, सर्कल पर स्टार्ट होती है चलना, जिसमें ए तो चलती हुई घड़ी और बी चलती हुई घड़ी की विपरीत दिशा में चलती है, ठीक है, क्लॉक और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन दे रखी है। वे पहली बार सुबह 10 बजे मिलती है, ठीक है। जब तक ए ने जो है 60% ट्रैक को जो है कवर कर लिया होता है, तो इसका मतलब बी ने 40% को कर लिया होगा, तभी तो पूरा सर्कल कंप्लीट होगा। यदि ए सुबह बारह दस बजकर बारह बजे पी पर लौटती है तो बी जो है पी पर कब लौटेगी, ठीक है। तो देखिएगा डायग्राम बना लेते हैं जो सर्कल कह रहा है उसके लिए। ये मान लेते हैं बिंदु क्या है पी, जहां से वो दोनों ए और बी चींटियां स्टार्ट हुई है, ठीक है। तो ए चलती है घड़ी, मतलब इधर चलती है ए, और बी घड़ी की विपरीत दिशा मतलब इधर चलती है, ठीक है। कितने बजे मिलती है? सुबह 10 बजे। मान लेते हैं यहां पर मिल रही है, या थोड़ा और ऊपर मान लेते हैं क्योंकि ए ने ज्यादा कवर किया है, तो यहां पर मिल रही है और ये बजी है सुबह की 10, ठीक है। और जब तक ए ने 60% ट्रैक को कवर कर लिया, मतलब ये जो यहां से यहां तक Distance है ये 60% जो है वो ए कवर कर चुका है, तो डेफिनेटली जो बी उधर से आ रही है चींटी उसने ये कवर किया होगा, तभी तो ये 10 बजे मिले होंगे, तो ये इसने 40% कवर किया होगा, हो गया पूरा 100%, ठीक है। चलिए फिर ए क्या करता है, सुबह दस बजकर बारह बजे पी पर लौटता है, 10 बजे मिले और ए जो इधर से आ रहा था वो चलता चलता पी पर पहुंचा कितने बजे, 10:12 पर। तो इसका मतलब ए ने यहां से यहां तक कितना टाइम लिया, 12 मिनट का टाइम लिया पहुंचने में, बिल्कुल सही है। तो आपको ये पूछ रहा है कि बी जो है पी पर कब लौटा, तो 10 बजे के बाद लौटा, ये तो हमें पता है। तो 10 बजे ये मिले और मिलने के बाद बी यहां तक कितने मिनट में पहुंचा अगर वो पता चल जाए तो 10 बजे में वो मिनट ऐड कर देंगे, आंसर आ जाएगा। वो कैसे पता चलेगा, हमने देखा था अभी S one upon S two is equals to root of क्या, T two upon T one. तो वो तो Speed के लिए देखा था, यहाँ Speed तो है ही नहीं किसी की, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, दोनों एक साथ रवाना हुए हैं, दोनों एक साथ मिले हैं, तो दोनों एक ही टाइम मतलब बराबर टाइम चले हैं। तो जब टाइम अगर बराबर है तो हम ये कह सकते हैं कि Distance और Speed जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे। तो जो रेशियो आपका Distance का होगा उनके द्वारा कवर की गई, वही रेशियो उनकी Speed का होगा। तो ए ने कितनी Distance ट्रेवल करी, 60%, और बी ने उतने ही समय में कितनी Distance ट्रेवल करी, 40%। तो ए और बी के लिए 60% और 40% अगर मैं रेशियो लेता हूं उनकी Distance का, तो यही रेशियो आएगा उनकी Speed का, जो कि आ रहा है 3 और 2 का। परफेक्ट है।
अब ये थ्री किसके लिए था, ए के लिए, तो मिलने के बाद ए को वहां पहुंचने में कितना टाइम लग रहा है उसको नीचे क्रॉस पे लिखना है। तो इसका मतलब ये जो थ्री बाई टू है, एस वन एस टू हो गया एक तरह से, ए और बी की स्पीड का हो गया एक तरह से। तो मिलने के बाद ए को कितना टाइम लगा बारह मिनट, वो हम लिखते हैं यहाँ पर, और बी को कितना टाइम लगा वो निकालना है, तो ये लिख लेते हैं बी के लिए केवल बी। परफेक्ट है। इधर से स्क्वायर रूट हटाओगे तो इधर स्क्वायर होगा, तो तीन का स्क्वायर कितना होगा नौ, दो का स्क्वायर चार, और ये बी जो टाइम लेगा वो, और नीचे कितना पड़ा है बारह, चार से बारह कितना तीन, नौ का तीन से कितना सत्ताईस, तो सत्ताईस मिनट जो है वो बी के द्वारा लिया गया समय आ जाएगा मिलने के बाद पी पर पहुंचने का। तो ये जो टाइम है ये आ जाएगा सत्ताईस मिनट। तो यही तो बताना था कि बी कब पहुंचेगा पी पर, तो दस बजे मिलेंगे फिर सत्ताईस मिनट लेगा, तो दस बजकर सत्ताईस मिनट मतलब सी ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। सिक्स नहीं सॉरी, ये ट्वेंटी सिक्स नंबर था। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, देखिए। एक धावक है, उसने कुछ गति से एक निश्चित दूरी तय करी है, ठीक है। अगर वह तीन किलोमीटर प्रति घंटा और तेज गति से तय करता तो उसे बीस मिनट कम समय लगते। बिल्कुल दिखती सी बात है, स्पीड बढ़ा देगा तो टाइम कम हो जाएगा। फिर क्या बोल रहा है, यदि वह एक किलोमीटर प्रति घंटा धीमा चला होता तो उसे दस मिनट और लगे होते, ठीक है। तो उसने जॉगिंग के द्वारा कितनी दूरी किलोमीटर में तय करी है ये हमें बताना है, ठीक है। एक धावक ने कुछ गति से एक निश्चित दूरी तय करी, अगर वह तीन किलोमीटर प्रति घंटा और तेज गति से चला होता तो उसे बीस मिनट कम समय लगते, ठीक है। और यदि वह एक किलोमीटर प्रति घंटा धीमा चला होता तो उसे दस मिनट और लगे होते। तो बताइए उसने जॉगिंग के द्वारा कितनी दूरी किलोमीटर में तय करी। मान लेते हैं उसकी स्पीड कितनी है, एस, परफेक्ट है। तो एक बार एस उसकी नॉर्मल स्पीड हो गई, अगर वह तीन किलोमीटर प्रति घंटा और तेज चलता मतलब एस प्लस थ्री से जाता, परफेक्ट है, तो क्या करता, बीस मिनट कम समय लगाता, बीस मिनट कम समय लगाता, तो बीस मिनट का फर्क आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। चलिए फिर दूसरी स्थिति क्या कह रहा है वो, वो कह रहा है यदि वह एक किलोमीटर धीमा चला होता, मतलब एस से जाता है, एस से ना जाकर एस माइनस एक से जाता तो क्या होता, दस मिनट और लगे होते। ये दस मिनट का और टाइम आपको दे रखा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैं देख सकता हूं कि <clears throat> आपको क्या पूछा जा रहा है, उसने जॉगिंग के द्वारा कितनी दूरी किलोमीटर में तय करी ये वो पूछ रहा है, ठीक है। तो एक तो एस है, एस प्लस थ्री है, यहां से हमारे पास टाइम का डिफरेंस आ रहा है, एक एस है, एस माइनस वन है, यहां से हमारे पास टाइम का डिफरेंस आ रहा है, परफेक्ट है ना।
तो इसका मतलब Speed इंटू ये क्या आपका time, Speed इंटू ये क्या आपका टाइम। तो Speed इंटू टाइम करेंगे तो हमारे पास क्या आएगी, Distance आएगी। तो ये Distance और ये Distance क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है, बराबर है, तो इन दोनों को बराबर कर लेते हैं और एस की वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब एस की Speed से जाता है और एस प्लस थ्री की Speed से जाता है, तो Speed इंटू टाइम कर लेते हैं, तो Speed इंटू टाइम कर लेंगे तो वो Distance आ जाएगी जो वो Distance ट्रेवल कर रहा है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था एस अगर दो Speed दे रखी है और टाइम का डिफरेंस दे रखा है तो आप Distance कैसे निकालते हैं, जो कि मैंने क्वेश्चन में बताया था और मैंने कहा था आगे इसको यूज करेंगे हम। तो वो क्या था, एस वन एस टू, जो भी Speed का डिफरेंस आएगा वो one minus two, two minus one कर सकते हैं, और यहाँ आएगा डेल टी, मतलब जो टाइम का डिफरेंस होगा वो। एस वन कितनी है हमारे पास एस, और एस टू कितनी है एस प्लस थ्री। चलिए एस एस प्लस थ्री नीचे डिफरेंस लिखूं तो तीन आएगा, इंटू टाइम कितना है बीस मिनट दे रखा है, डेल टी की वैल्यू कितनी हो गई ट्वेंटी, इसको घंटे में चेंज करेंगे तो साठ का भाग दे देंगे, ये Distance आ रही है। और एक Distance यहां से आएगी जो कि बराबर ही है, तो इस वाली कंडीशन को भी लेकर हम यहां पर लिख लेते हैं। तो ये होगी एस, एस माइनस वन, नीचे आएगा इनका डिफरेंस जो कि कितना आ रहा है वन, और टाइम का डिफरेंस कितना है, डेल टी कितना है दस मिनट, मिनट को घंटे में चेंज कर लेते हैं, साठ से डिवाइड कर लेते हैं। ये भी Distance दे रहा है और ये भी Distance दे रहा है, दोनों Distance आपस में क्या है, बराबर है, तो दोनों को बराबर कर लेते हैं। ये लीजिए कर लिया इनको बराबर, कुछ कट रहा है क्या, बिल्कुल एस से एस कट जाएगा, बराबर करने पर कट रहा है ध्यान रखना, साठ से साठ कट जाएगा, जीरो से एक जीरो कट जाएगा, और कुछ कैंसिल हो रहा है नहीं, नहीं तो ठीक है। तो ये हो गया क्या टू एस प्लस कितना सिक्स अपॉन में कितना है थ्री बराबर ये कितना है एस माइनस वन, ठीक है, अपॉन में कुछ बचा नहीं। एस की वैल्यू निकालनी है, थ्री उधर जाएगा थ्री एस होगा, तो थ्री एस में से टू एस जाएगा तो एस रह जाएगा, थ्री उधर जाएगा माइनस थ्री होगा, माइनस थ्री इधर आएगा सिक्स प्लस थ्री नाइन हो जाएगा। तो Speed आ गई नाइन किलोमीटर पर आवर, परफेक्ट है। लेकिन Speed पूछी नहीं आपको, तो Distance पूछी है। तो ये जो एस की वैल्यू आई है, आप चाहें तो इस इक्वेशन में रखें तो भी Distance आ जाएगी, और आप चाहें तो इस इक्वेशन में रखें तो भी Distance आ जाएगी। तो हम छोटी वाली इक्वेशन इसमें रख लेते हैं। नाइन है तो नाइन, नाइन माइनस वन कितना होगा एट, तो नाइन इंटू एट कर लेते हैं तो कितना हो गया ये आठ इंटू नौ सेवेंटी टू हो गया, ठीक है। ये जीरो से जीरो छह बचा तो सेवेंटी टू अपॉन सिक्स कर लेंगे तो कितना आ जाएगा ये बारह, तो ट्वेल्व होगा, जो कि मैं ऑप्शन देख सकता हूं सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी सेवन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी एट के बारे में। क्या कह रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखिए, 28 आपको कह रहा है एक आदमी एक निश्चित गति से अपने घर से रोजाना दफ्तर जाता है, ठीक है। एक दिन वह 8 किलोमीटर प्रति घंटा तेज गया और 20 मिनट पहले पहुंच गया, और अगले दिन वह 3 किलोमीटर प्रति घंटा धीरे गया और आधे घंटे बाद पहुंचा। तो उसके घर से ऑफिस के बीच की दूरी कितनी है ये आपको बतानी है। सेम वही पैटर्न है जो अभी हमने किया है। तो पहले तो एक कंडीशन है उसकी निश्चित गति मतलब एस, फिर क्या करता है 8 किलोमीटर प्रति घंटा तेज हो गया मतलब एस प्लस कितना हो जाएगा 8। परफेक्ट है। चलिए तो Speed हो गई एस, एस प्लस एट, नीचे डिफरेंस आ जाएगा जो कि 8 का होगा, और टाइम का डिफरेंस कितना है 20 मिनट का, मिनट को घंटे में चेंज कर लेंगे तो 60 का भाग दे देंगे, ये Distance आ जाएगी Speed इंटू टाइम से। अगले दिन वही Speed वही Distance, ठीक है, और वही टाइम, तो इसका मतलब फिर से अगर Distance लेनी है तो Speed इंटू टाइम कर लीजिए अगले दिन का। अगले दिन हिसाब क्या चल रहा है, अगले दिन हिसाब चल रहा है कि वह 3 किलोमीटर प्रति घंटा धीमा गया, इसका मतलब एस, एस माइनस थ्री, नीचे Speed का डिफरेंस 3 और टाइम क्या है आधा घंटा, ऑलरेडी घंटे में है तो इसको 60 से भाग देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो speed into time distance, speed into time distance, और दोनों ही आपस में क्या है बराबर, क्यों? क्योंकि दोनों ही Distance बता रहे हैं ऑफिस से कहाँ की, घर की। तो एस से तो एस कैंसिल हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, और कुछ कैंसिल होने के लिए 20 से ये चला जाएगा कितना 3 बार, 3 से फिर ये 3 चला जाएगा बिल्कुल, 2 से ये 8 चला जाएगा 4 बार, ये बराबर में है, ध्यान रखिएगा। क्या बचा इधर हमारे पास S plus eight upon four, S plus eight upon four बचा बिल्कुल। इधर क्या बचा एस माइनस थ्री, एस निकालूं तो ये उधर जाएगा फोर एस बिल्कुल जाएगा, ये एस है तो फोर एस में से एस जाएगा तो थ्री एस बचेगा इधर, बिल्कुल बचेगा। 4 इधर जाएगा 12, माइनस का 12 इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो 8 और 12 कितना 20 हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। तो Speed की वैल्यू आ गई twenty upon three kilometre per hour, perfect है। अब ये ट्वेंटी अपॉन थ्री आप चाहे तो इस और आप चाहे तो इस इक्वेशन में रख सकते हैं, आपकी Distance आ जाएगी। छोटी वाली इक्वेशन में रख लेते हैं इस वाली में, तो इस वाली में रखते हैं तो एस की वैल्यू कितनी आपकी, एस की वैल्यू कितनी आपकी ट्वेंटी बाई थ्री, तो ये रखते हैं twenty upon three, twenty by three minus three, तो ये थ्री, थ्री का थ्री से करेंगे नाइन, ट्वेंटी माइनस नाइन करेंगे तो इलेवन बाई थ्री, ये कितना ट्वेंटी, ये तो कितना है नीचे 3 है, ये लीजिए 3, और मल्टीप्लीकेशन में कितना है वन बाई टू, थ्री से ये थ्री कैंसिल हो गया, बिल्कुल कैंसिल हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। फिर <clears throat> क्या हो गया ये ट्वेंटी इंटू इलेवन बिल्कुल, और ये कितना है थ्री, और इसके मल्टीप्लीकेशन में कितना है वन बाई टू, तो ये टू से ये चला गया कितना टेन, ऊपर कितना एक सौ दस है, और नीचे कितना है तीन है, तो 110 में तीन का भाग दे देते हैं, तो कितनी बार चला जाएगा ये, ये जा रहा आपका तीन से तीन बार जाएगा, ठीक है, नौ हो जाएगा बीस होगा, तो फिर चला जाएगा कितना, ये बीस होने पर 110 ही है ना, तीन से ही करेंगे और तो कुछ रह नहीं रहा। ये चला गया दस, एक सौ दस और ये कितना हो गया तीन। अच्छा ये तीन से तीन कटेगा नहीं, तीन से तीन मल्टीप्लाई होगा यहाँ पर, तो ये तीन से तीन कैंसिल नहीं, तीन तीन और तीन सत्ताईस आएगा। तो इसको थोड़ा सा सही करते हैं, ये तीन तीन और तीन ये तीनों मल्टीप्लाई होकर कितने बन जाएंगे यहाँ पर ट्वेंटी सेवन बन जाएंगे, ठीक है। बीस इंटू ग्यारह ये तो सही है, और ये दस बार ये भी सही है, एक सौ दस बट्टा सत्ताईस हो जाएगा, तो एक सौ दस बट्टा सत्ताईस होगा। क्वेश्चन कहाँ चला गया, अच्छा पूरा ही हट गया क्या, चलिए कोई बात नहीं। तो ये हम समझ लेते हैं, इसको वापस लिख लेते हैं, तो फिर यहाँ कर लेते हैं इसको बीस बट्टा कितना तीन, और ये था हमारे पास तीन, और ये कितना नौ, तो ग्यारह बट्टा कितना था तीन, और ये कितना है तीन, और ये कितना है एक बटा दो। ये इसको तो काट देगा दस, तीन तीन और तीन का गुणा हो जाएगा सत्ताईस, तो एक सौ दस बट्टा कितना हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। कितनी बार चला जाएगा, फोर और थ्री में आ रहा है तो चार बार जाएगा क्या, चार बार में हम देख सकते हैं कितना हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस, एक सौ आठ हो रहा है, ठीक है। तो चार बार हम इसको कर लेते हैं, तो फोर बार जाएगा, तो इसका मतलब ये तो आंसर नहीं होगा, ठीक है। अब फोर टाइम चला जाएगा वन जीरो एट, फिर टू बचेगा ट्वेंटी होगा, फिर जीरो लगाएंगे तो फोर पॉइंट जीरो मतलब फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारा सही होगा, ठीक है। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिएगा। एक कार है जो कि निरंतर गति से P से Q तक यात्रा करती है, ठीक है। यदि इसकी गति 10 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दी जाती है तो यह दूरी तय करने में एक घंटा कम समय लेती है, और यदि गति को 10 किलोमीटर प्रति घंटा और बढ़ाया जाता है तो यह 45 मिनट और कम समय लेती है। तो इनके बीच की दूरी कितनी है? सेम क्वेश्चन है, बस लैंग्वेज थोड़ी अच्छी लिखी हुई है, देखिएगा। 10 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दी, पहले स्पीड कितनी थी एस, 10 किलोमीटर प्रति घंटा वाला एस प्लस दस, तो नीचे डिफरेंस आ गया इनका कितना 10। क्या करता है, एक घंटा कम समय लेता है, तो घंटे में दे रखा है तो डिवाइड बाय सिक्सटी करने की जरूरत नहीं है, तो स्पीड इनटू टाइम क्या हो गया, डिस्टेंस हो गई बराबर। फिर क्या करता है, 10 किलोमीटर प्रति घंटा और बढ़ा दिया, तो इसका मतलब एस प्लस दस तो पहले ही था, अब 10 और बढ़ा दिया तो एस प्लस बीस हो जाएगा, तो ये एस और एस प्लस बीस होगा, ये ध्यान रखना, और ये नीचे 20 आ गया।
ठीक है, तो 45 मिनट और कम समय लेने लगा। तो पहले एक घंटा कम था, अब 45 मिनट और कम हो गया, तो 45 मिनट मतलब कितना होता है, तीन बटा चार घंटे। तो एक और तीन बटा चार इनको जोड़ लूं तो ये आ जाएगा सात बटा कितना, चार। तो ये हो गया सात बटा चार। ठीक है, अब जो कट रहा है उसको काटते हैं, क्या कैंसिल हो रहा है, जीरो से आप जीरो कर लोगे, एस से आप एस कर लोगे, और कुछ कैंसिल नहीं। ठीक है, एस प्लस टेन है इंटू वन है, सात और ये चार और दो कितना हो गया आठ, इधर आएगा एट एस, और कितना होगा एटी, ये होगा सेवन एस। तो एट एस में से सेवन एस माइनस करूंगा तो एस बचेगा, बिल्कुल सही है। ये एट इंटू टेन एटी हो रखा है, यहां तक सही है। बीस इंटू सात कितना एक सौ चालीस है, एक सौ चालीस में से अस्सी उधर जाकर कम हो जाएगा तो कितना बच जाएगा साठ। तो Speed आ गई साठ किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन हमें तो Distance निकालनी है, तो ये जो Speed है आप इसमें या इसमें किसी में भी रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, क्योंकि दोनों ही Distance को बता रहा है और दोनों ही बराबर है। तो ये वैल्यू हम पुट कर देते हैं इस छोटी वाली इक्वेशन में, सिक्सटी, सिक्सटी प्लस टेन कितना सेवेंटी, और ये कितना टेन, और मल्टीप्लाई में वन, जीरो से जीरो, छह इंटू सात कर लेते हैं, बयालीस और ये जीरो, चार सौ बीस किलोमीटर है, जो कि हमारा आंसर बिल्कुल सही है। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, जो कि हमारे इस वाले पार्ट नंबर सेकंड का लास्ट क्वेश्चन था। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 30 से हमारा जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिए। Thank you so much.